अरे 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 कहां जा रहे हैं अब घबराइए नहीं ये कब्जा का ही मूवी रिव्यू है केजी एफ का नहीं और ड्यू स्पोइलर्स पहले ही दे दू कब्जा is everything like KGF but yet nothing like KGF जी हां सही सुना आपने कब्जा वो जुर्बा बेटा है जिसे देखके ही पता चल जाता है कि उसे गोद लिया गया कब्जा वो हमशकल है जो सरोजनी से वर्साचे और कमडानगर से लूई विटॉन खरीबता है कब्जा उस आलसी एडिटर की टाइम नाइन है जिसने काम और टाइम बचाने के लिए KGF के टेमपरेट को कॉपी पेस्ट कर भिया है कब्जब वो थोड़ा ज्यादा हो गया ना तो क्या KGF लाइट और कब्जा आपके दिलों पे कब्जा कर पाईगी या नहीं जानते हैं हमारे इस मूवी रिव्यो में with me आतु शर्पाइब 120 करोड का बचिट, इंडियन रियल स्टार उपेंड, 4,000 स्क्रीन का रिलीज, बाच्षा किच्छा सुदीज, and the next big thing in इंडियन सिनिमा नहीं नहीं, I'm not fangirling, पर इतना काफी हो सकता है आपको थेटर स्टकीशने के लिए But then, here I am to save you, क्योंकि मैंने ये मूवी सर्वाइब करी, पर शायद आप ना कर पायों, so let me break it down for you 120 करोड का बजट, frame by frame KGF का टेंपरेट कॉपी करने में, सूपरस्टार्स की पीस में, and लडाई जगले की सीक्वेंसे शूट करने में चला गया तो एक अच्छी स्टोरी को सायो नारा बोलते है, क्योंकि इस मूवी का प्लॉट उतना ही प्रेडिक्टिबल है, जितना नंदू और आजीर भाट्या का मूवी से पहले, सोच्छल में से जाना है इंडिन रियर स्टार इस पेंदर ने और शिष पूरी करी तो लिव अफ वाले रोल में, एक्जाक्ली फिट ही नहीं हो पाते इस लाइक कास्टिंग रिटिक रॉस्ट और अनुराग पच्छा फिल्म, ना इंसापी हुई है बादशा किछा सुदीब के फैंस के साथ, बिकोज उनका रोल एक्जाक्ली रोल ही नहीं ही, बच सिर्फ एक क्याम्यो बनके रह गया, जब तक हाइप बनती, तब तक बना सरपेर के action sequences would make you laugh, the sound design in this film would actually make you cry, in pain, और अगर आप इस मूवी का लुट्फ उठान की कोशिश करें हैं in dubbed languages, then Chota Beam and Doraemon are got your in comparison to Kapta, and इतनी slicing and dicing है इस मूवी में, कि लास्ट इम शायद तूट विंजा में की गई होगी, drum rolls, drum rolls, drum rolls, क्योंकि अभी सबसे बड़ी खबर दे Well, if you thought this was it, then let me disappoint you, क्योंकि कबजा बापस से आपको देहलाने, धमकाने और रूलाने आएगी with a part 2, तो ये मत बोलना की warning नहीं नहीं दी मैं, so to sum it all up, जब तक OTT पर कबजा नहीं कर लेती ये movie, तब तक आप KGF और Yash को देखकर अपने दिल को तसली दे सकते हैं, और OTT पर turn out to be with a flat storyline, dull music and uninteresting characters. So last warning, कबजा कबजा करे बैठी हैं in theatres near you, which you should avoid, लेकिन I couldn't.